नमस्कार, मैं Manoj Kumar, the Himalayan Herald Post में आपका स्वागत है। ITBP और आसाम राइफल के Merge को लेकर सरकार ने प्रपोजल रखा है। हालांकि ये प्रपोजल 2001 में भी आया था मिनिस्टर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा, लेकिन हम विषय में जाने से पहले हम जल्दी से आसाम अपनी फोर्सेस के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं कि मिलिट्री फोर्सेस क्या होती है। मिलिट्री फोर्सेस हमारे पास तीन टाइप की हैं, आर्मी है, नेवी है और एयर फोर्स है। और जिसका जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल और ऑपरेशनल कंट्रोल जो है पूरा आर्मी के पास होता है। ये तीन फोर्सेस हैं। और उसके अलावा पैरामिलिट्री फोर्सेस है। पैरामिलिट्री फोर्सेस होता क्या है, एक एग्जैक्ट डेफिनेशन तो इसकी नहीं है, लेकिन एक जैसे सिस्टम है उसके बेस पे हम अगर कहें तो इसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो है सरकार के पास होता है, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के पास होता है, और जो ऑपरेशनल कंट्रोल होता है वो आर्मी के पास होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए आसाम राइफल, ऐसी ही फोर्सेस फोर्स हैं। और देखिए पैरामिलिट्री फोर्सेस में कौन कौन सी फोर्सेस आती हैं, Assam rifle, Indian coast guard and special frontier forces इसमें आती है, और जिसका control ministry of home affairs के पास होता है। Administrative control and operational control इनका आर्मी के पास होता है, यानी कि। और इसके अलावा हम बात करें तो central armed armed police forces की बात करें तो ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आती हैं, और इनका काम होता है internal security, border guard border guard करना, बॉर्डर को गार्ड करना और इम्पोर्टेंट इंस्टॉलेशंस को गार्ड कर, करने का काम इनका होता है। जैसे कि कोई पावर प्लांट है, कोई ज़रूरी कोई इंडस्ट्री है, वहाँ पे इनको यानी कि देश की सुरक्षा को लेकर या इस तरह से अहम इंस्टॉलेशंस को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना इनका काम होता है। और हम बात करें कि जैसे इसके अलावा हम बात करें कोई सेंट्रल पुलिस फोर्सेस की बात करें हम, तो इसमें देखिए छः प्रकार की पुलिस फोर्सेस फोर्सेस इसमें आती हैं, जैसे कि BSF, border security force, यानी कि इनका इनका काम होता है, देखिए India India पाकिस्तान बॉर्डर पे काम करते हैं ये, India बांग्लादेश बॉर्डर पे काम करते हैं, इवन नक्सल नक्सल एरियाज में भी ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, और जे एंड के आदि क्षेत्रों में ये जाते हैं, वहाँ पर भी आर्मी के साथ ये मिलकर काम करते हैं। इसके अलावा दूसरे नंबर पे हम बात करें तो ITBP आता है, Indian Indo Tib Indo Tibetan border border में जो पुलिस फोर्स हैं, इसमें ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। India चाइना चाइना बॉर्डर पे, यानी कि तिब तिब्बतन पहले तिब्बत था लेकिन अभी तो चाइना है, चाइना बॉर्डर पे ये अपनी तैनाती देते हैं। और एसएसबी आता है उसके बाद, एसएसबी India नेपाल में बॉर्डर में काम करते हैं और India भूटान बॉर्डर पे ये सिक्योरिटी देता है। सीआरपीएफ आता है उसके बाद, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्सेस इसका पूरा अगर बोले हम तो ये इलेक्शंस कंडक्ट करवाने में काम सहायता देता है। जे एंड के आदि क्षेत्रों में ये काम करता है। और इसके अलावा हम बात करें तो नक्सल्स प्रभावित एरिया में ये काम करता है और उसके अलावा ये इंटरनल सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। और इसके बाद हमारी फोर्सेस जो आती है उसके बाद हम बात करें तो सी I S F आती है, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। ये करती है इंडियन स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर्स में जो है ये सेवाएँ देती है अपनी, जैसे जैसे पावर प्लांट है, कोई न्यूक्लियर न्यूक्लियर पावर प्लांट है। लेकिन देखिए ये ये जो मैं बता रहा हूँ ये बिल्कुल एज it is नहीं है, क्योंकि व्यवहारिक तौर पर हम देखते हैं कि अलग अलग जगहों पे ये तैनात हो जाती हैं। जैसे कई यूपीएससी का ऑफिस है, उसको प्रो, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए इस तरह से वहाँ पर भी ये काम में आती हैं। और हम उसके बाद हम बात करें छठवें नंबर पर तो ये सबसे लास्ट फोर्स है एनएसजी है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ये होते हैं। और ये खासकर से टेररिस्ट अटैक्स को ये प्रोटेक्ट करने के लिए ये काम में आते हैं, वहाँ पर सिक्योरिटी देते हैं ये अपनी। और उसके बाद हम अगर ये बात करें कि आसाम राइफल की हम बात कर लें कि ये क्यों इस तरह की, क्योंकि इसको Merge करने की बात है, हम इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। ये इसका इसके जो फॉर्म्ड हुई थी 1835 में ये फॉर्म्ड हुई थी, कैचर कैचर लेबी के नाम से इसको फॉर्म किया था। क्योंकि जो ब्रिटिशर्स थे वो नॉर्थ ईस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहते थे और ब्रिटिश रूलर्स को जो है वहाँ पर स्थापित करना चाहते थे, इसलिए इस फोर्स का जो है निर्माण किया था। पीस फोर्स के रूप में ये पीस भी एस्टेब्लिश करती वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में करने का इसके पास जिम्मेदारी थी। और 1870 में देखिए उस वक्त जो निर्माण हुआ है उस उस वक्त तो इसके पास केवल 750 मेंबर्स थे। और 1870 में क्या होता है कि असम मिलिट्री पुलिस बटालियन जो है इसका ये नाम दिया जाता था इसको, ये और दो और बटालियन के साथ Merge होगी और इसको एक बटालियन को बनाया गया। जैसे मैं इसको नाम लूँ इनका, लुसाई हिल्स बटालियन और लखीमपुर लखीमपुरा बटालियन, नागा बटालियन इसके साथ जो है Merge हुआ था ये, फिर जाके ये बनी थी। और इन देखिए ये जो वर्ल्ड वार फर्स्ट हुआ था उसके टाइम पे भी, उससे पहले पहले जो है डेरेंग डेरेंग बटालियन में इसको Merge किया गया। उसके बाद देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने वर्ल्ड वार में, वर्ल्ड वार वन में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा ब्रिटिशर्स की मदद की और यूरोप में इसका मदद किया ब्रिटिशर्स का। तो इसको लेकर देखिए फिर उन, उनका थोड़ा सा इसका प्रमोशन हुआ और।
उसके बाद हम बात करें तो जैसे हम इसकी asamRifle की महत्वाकांक्षा के बारे में बात करें तो जैसे 1962 का जो इंडो चाइना वार हुआ था, तो वहाँ पे एक हारने का रीज़न ये भी था कि ये जो हमारी Indian Army थी वो एक्सट्रीम वेदर में काम नहीं कर कर सकती थी, इसको आदत नहीं थी। हालांकि अब ऐसी स्थिति नहीं है, अब तो हमारी सियाचिन में जो है सबसे टॉप बॉर्डर में हमारी इंडियन सेना जो है वहाँ पे तैनात है, वो काम करती हैं। लेकिन उस वक्त की जो स्थिति थी वो अलग थी और ये इसको स्ट्रॉन्ग किया गया asamRifle को। लेकिन इसका जो प्रपोज़ल है, जैसे मैंने पहले बताया कि 2001 में इसका प्रपोज़ल आया था कि इसको Merge किया जाए, इसको इसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल और ऑपरेशनल कंट्रोल जो है इसके पास ही हो। लेकिन अब फिर से ये प्रपोज़ल आया है। इससे पहले मैं बात करूँ तो हाई कोर्ट में जो है आसाम राइफल्स के कुछ जवान्स गए थे कि हमारी देखिए अलाउंसेस वगैरह में थोड़ा फ़र्क पड़ता है और हमारे पास क्योंकि हम home ministry of home affairs के अंदर जो आते हैं और ऑपरेशनल जो कंट्रोल होता है वो आर्मी के पास होता है, इसलिए डिस्प्यूट चलता रहता है। लेकिन हाई कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद जो है अब अब जो है अगर मैं मोटे तौर पर सीधे बताऊं तो asamRifle के जो अधिकारी asamRifle हैं उसके जो टॉप लेवल के अधिकारी हैं वो वही उसको एडमिनिस्ट्रेटिव इसको ऑपरेशनल जो कंट्रोल है वो कर सकेंगे, उसमें तैनात हो सकेंगे। क्योंकि।